नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश विधानसभा RO ARO परीक्षा की। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड गाइडेंस आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, जब ये एडवर्टाइजमेंट आया था तो उसमें निगेटिव मार्किंग की बात नहीं थी, मगर जब ये एडमिट कार्ड जारी किए गए तो इसमें निगेटिव मार्किंग इंट्रोड्यूस हो गई है। तो कई अभ्यर्थी जो हैं वो परेशान हैं कि पहले नहीं थी, अब हो गई। दोस्तों, इसमें घबराने वाली बात नहीं है, बल्कि देखा जाए तो ये आपके पक्ष में ही हुआ है। निगेटिव मार्किंग होने से जो कट ऑफ है उस पर थोड़ी सी लगाम लगती है। अदरवाइज़ जब निगेटिव मार्किंग नहीं होती है दोस्तों, और जो लंबे समय से तैयारी कर रहे होते हैं अभ्यर्थी, उनके तुक्के भी सही लगने लगते हैं। ठीक है, तो इस इस मामले में क्या है कि लोग ज़्यादा तुक्के नहीं लगाएंगे और कट ऑफ जो है थोड़ी सी कंट्रोल में रहेगी। ठीक है, तो इस बात से परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। और एक पॉइंट और है जो कि मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा। होता क्या है दोस्तों कि जब आप ओ एम आर शीट भर रहे होते हैं, मान लीजिए कोई आपका एक प्रश्न जो है वो गलत फिल हो गया, तो लोग क्या करते हैं कि उस प्रश्न के पीछे पड़ जाएंगे, मतलब कैसे भी करके उसे मिटाना है, चाहे फिर वो ब्लेड से मिटाना हो, रबड़ से मिटाना हो, या कई लोग तो उंगली से रगड़ रगड़ के उसे मिटाने की कोशिश करते हैं और इस चक्कर में ओ एम आर शीट फट जाती है, उसमें छेद हो जाता है उस जगह पर। ठीक है, तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि अगर आपका एक क्वेश्चन गलती से गलत भी हो गया है तो आप उसे छोड़ दें, ऐसा ना हो कि उसके चक्कर में पूरी ओ एम आर शीट यानी कि पूरी परीक्षा से ही आप निष्कासित हो जाएं। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है और कोशिश करिए कि जो है जितने प्रश्न आप करते जाएं उतने भरते जाएं। मान लीजिए आपने 20 प्रश्न कर लिए तो 20 भर लीजिए। कई लोग होते हैं जो आखिरी में भरते हैं, जैसे भी आपको मैनेज करना है अपने हिसाब से कीजिएगा, मगर ओ एम आर शीट फटनी नहीं चाहिए किसी भी हालत में। ठीक है दोस्तों, परीक्षा नज़दीक आ गई है, रिवीजन आप लोग कर ही रहे होंगे। मान लीजिए आप में से बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होंगे जिनकी किसी एक सब्जेक्ट पर कमांड थोड़ी सी कम रह गई होगी, तो दोस्तों ऐसे में आप जो हमने क्लासेस कराई थी उनका फ़ायदा उठा सकते हैं। मान लीजिए हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, यूपी स्पेशल हो, कोई भी सब्जेक्ट हो जिसमें आपको लग रहा हो कि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा डाउन है, तो आप क्या करिए, जो हमने मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चनों के पीडीएफ बनाए हैं उनसे आप लास्ट समय पर रिवीजन कर लीजिए, उसमें आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा और ईजी टू मॉडरेट वाले क्वेश्चन भी आपके सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सभी पीडीएफ के लिंक मिल जाएंगे और मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट है। ये इस तरीके की रूमर उड़ती रहती हैं कि सीटें सारी बिक चुकी हैं, ये सब हो चुका है, ऐसा नहीं है दोस्तों। जो लोग मेहनत करते हैं उनका भी सिलेक्शन होता है। ठीक है, तो आपके अंदर जो है पॉजिटिव एनर्जी इस समय होनी चाहिए अगर आपने फॉर्म भरा है तो। ठीक है दोस्तों, और कोई क्वेरी हो आपकी इस परीक्षा से संबंधित तो आप वीडियो के डिस्क्रिप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।